जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV India.
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
Delhi चुनाव के नतीजों ने यह स्पष्ट कर दिया है कि अब राजनेताओं को काम तो करना ही पड़ेगा, नहीं तो जनता जनार्दन नए विकल्प पर चली जाएगी। इसलिए अब राजस्थान की गहलोत सरकार एक्शन में है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने शुक्रवार को लापरवाह एईएन सहित कई के खिलाफ कार्यवाही की, जिसमें तहसीलदार को तुरंत निलंबित भी कर दिया। वहीं गहलोत चार कलेक्टर से तो बहुत ज्यादा नाराज भी हुए। इसी दौरान मुख्यमंत्री ने फ्लैगशिप योजनाओं, जन घोषणा पत्र और बजट घोषणाओं की पालना में खामियों को लेकर अजमेर, कोटा, प्रतापगढ़ और हनुमानगढ़ जिला कलेक्टर से नाराजगी जाहिर की। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कोटा कलेक्टर ओम प्रकाश कसेरा से कहा कि संपर्क पोर्टल पर बीपीएल परिवार की लंबे समय से एप्लीकेशन पड़ी हुई है, उसे पढ़ें, क्या लिखा है इस पर कसेरा ने पूरी अर्जी पढ़ी। तब सीएम गहलोत ने कसेरा से कार्यवाही नहीं करने का कारण पूछा। वहीं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मृत्यु प्रमाण पत्र की रिपोर्ट जारी करने पर बरती गई लापरवाही पर हनुमानगढ़ नगर परिषद के आयुक्त के खिलाफ 16 सीसीए के तहत कार्यवाही करने के आदेश भी दिए हैं। इसके साथ ही बिजली कनेक्शन देने में लापरवाही बरतने पर अरनोद के एईएन और एससी के खिलाफ भी 16 सीसीए के तहत कार्रवाई करने के, मुख्यमंत्री सहायता कोष से राहत देने में देरी करने पर अजमेर के सावर तहसीलदार को निलंबित करने के आदेश दिए। मुख्यमंत्री के आदेश के बाद मुख्य सचिव कार्यालय से सभी संबंधित के खिलाफ कार्यवाही के आदेश जारी कर दिए गए हैं। इस त-, इस तरह मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सख्ती से जिला कलेक्टर्स की क्लास लेते हुए यह साफ कर दिया कि सरकार की सभी कल्याणकारी योजनाओं का लाभ धरातल पर आम आदमी को मिले। सीएम गहलोत ने गुड गवर्नेंस को लेकर भी कलेक्टर्स को दिशा निर्देश दिए हैं। वहीं सीएम गहलोत ने योजनाओं में अच्छे काम के लिए चित्तौड़गढ़ कलेक्टर चेतन देवड़ा, धौलपुर कलेक्टर राकेश कुमार और झालावाड़ कलेक्टर सिद्धांत सिंह, सिद्धार्थ सिंह के काम की भी सराहना की। वहीं बैठक के बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से यह जानकारी साझा की कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ई औषधि वितरण व्यवस्था की उचित मॉनिटरिंग करने के निर्देश जिला कलेक्टर्स को दिए गए हैं। इसके साथ ही मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना के तहत सभी मुफ्त दवाओं की उपलब्धता सुनिश्चित करवाने के लिए निर्देश भी अशोक गहलोत ने दिए हैं। मुख्यमंत्री ने बड़े अस्पतालों में लाइफ सेविंग उपकरणों की उपलब्धता को लेकर भी समीक्षा की। सीएम अशोक गहलोत ने सभी कलेक्टर्स को इन उपकरणों की उपयोगिता के साथ ही समय से इनकी मेंटेनेंस करवाने को लेकर भी दिशा निर्देश जारी किए। सीएम गहलोत ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान सरकार की सिलिकोसिस नीति के क्रियान्वयन से जुड़ी समीक्षा करते हुए कलेक्टर्स को निर्देश दिए कि प्रभावित जिलों में योजना के तहत समय से राहत पहुंचाई जाए। इसके साथ ही मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने संपर्क पोर्टल की शिकायतों के साथ ही जनसुनवाई में मिली शिकायतों पर भी कलेक्टर से बातचीत कर निर्देश दिए हैं।